नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सब का UPPSC वाला पर एक बार फिर में आप सब के सामने यहाँ पर पस्तित हूं जैसा कि आप लोग जानते हैं कि उत्तरप्रदेस लोग सिवायों की प्रारंवी की परिक्षा 27 अक्ठूबर 2024 को होनी है और अब हमारे पास 60 दिन से भी कम का स इसलिए आज मैं आपके सामने यहाँ पर पस्तित हूं जिहां आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूं उत्तरप्रदेस लोग सिवायों की प्रारंवी की परिक्षा को पास करने के लिए या उस एक्जाम को क्रेक करने के लिए आपके पास क्या-क्या हतियार जो है वो होने जा रहो और वो importance है यहां पर test series का उस test series के साथ में और कौन कौन सी चीजे हैं जिसके तहत आप अपने इस exam को crack कर सकते हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं जब भी हम लोग किसी exam की बात करते हैं तो वहां पर हम लोग inspired होते हैं वहाँ पर हम लोग influenced होते हैं कुछ टॉपर से, वो टॉपर जब भी अपनी सफलता की मूल मंतर को बताते हैं, तो वहाँ पर एक शब्द हमारे सामने आता है, और वो आता है practice, यानि कि अभ्यास आपको वो मंजी दिला सकता है, जिसके आप हगदार है, और उस अभ्यास को नहीं न कहीं एक line यहाँ पर जरूर आती है, और वो यह कि मैंने अपनी तैयारी के दोरान FLT, यानि कि full length test जो थे, ऐसे बहुत सारे test का मैंने यहाँ पर नबोल सकता हूं कि practice किया था, और इसलिए आज मैं आप सब के सामने भी उसी test series के बारे में चर्चा करने जा रहा हू test series आपको उस exam से परचा कराती है, जिसको आप देने जा रहे हैं, और जब तैयारी इतनी सजग हो, इतनी मजबूत हो, कि आप उस FLT को भी crack कर रहे हैं, इसका मतलब कि आप अपने exam के सफलता में बहुत ज़्यादा नजदीक है, यानि कि आप इस exam को crack करना चाते हैं, उसमे सफलता प्राप्त करना चाते हैं, उसके बहुत ज़्यादा नजदीक है, अगर मैं आपके साथ मैं यहाँ पर बात करता हूँ, इस test series की, तो क्या-क्या यहाँ पर आपके लिए benefit हो सकते हैं, उन सब के बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं, तो चलिए start करते है सबसे important बात, सबसे महतवपूर जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ, कि उत्तर प्रदेश लोग सेवायों की जो प्रारमी की परिक्षा है, यानि कि जो प्रलिम्स का exam है, वो 27th of October 2024 को होने वाला है, इस बात को आप लोग अपने दमाग में बिलकुल बैठाए होंगे, औ और अगर आज हम लोग बात करें, तो लगबग तारीख जो है, वो 492024 हो चुकी है, यानि कि we have less than, less than 60 days, अब हमारे पास में 60 दिन से भी कम का समय है, 60 दिन से भी कम का समय है, यह मैं आपको एक बार फिर से यहां पर लिख देता हूँ, नहीं तो हो सकता है कि कुछ बच्च तो इस प्रिलिम्स के एक्जाम में आप से दो पेपर जो हैं पूछे जाएंगे, पेपर वन और इसके साथ साथ मैं पेपर टू, यहां पर मैं आपके साथ चर्चा करने जा रहा हूँ, इसपेशली जी एस के बारे में, यानि कि जर्नल स्टेरीज जो है, उसके बारे में हम 150 questions जो हैं, वो आप से एक्जाम में यहां पर पूछे जाएंगे, और इन 1500 questions में से, मुझे ऐसा लगता है कि आपको 130 से लिकर 135 questions जो हैं वो यहां पर attempt करने ही होंगे, क्योंकि जब आप इतने questions को attempt करेंगे, तब जाके कहीं पर आप अपने जो exam है, उसमें 100 plus questions को आप correct कर पा कराने में, मैं यह बोल सकता हूँ कि यही, यह प्रिलिम्स जो होता है, इसको main hurdle बोला जाता है, हमारे civil senses के examination में, इसलिए मैं आप से कह रहा हूँ कि यहां पर 135 questions आपको attempt करने पड़ेंगे, जिसमें से 100 आपको यहां पर सही करने होंगे, तब जाके आपका प्रिलिम्स का exam जो है, वो crack हो सकता है, अब सवाल या आता है कि इसकी practice कहां से की जाए, हम लोग इस बात को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, कि हम लोगों ने हमारा जो syllabus है, यानि कि पाठ्ठिकरम जो है, उसको हमने अच्छे से cover कर लिया है, हमारी जो books थी, उसको भी हमने अच्छे से पढ़ लिया, यानि कि जो पुस्तक जो थी, उसको भी हमने अच्छे से complete कर लिया है, और हमने जो fact हमको याद करने थे, ये भी हमने कर लिये हैं, लेकिन अब इसको apply कहां पर करना है, क्योंकि हो सकता है कि जब हम exam देने जाए, और जब question हमारे सामने आए, तो हम nervous फील हो होता है, वो दवाब जो बनता है, exam in hall का वो बहुत different होता है, जो simply हम लोग तैयारी करते हैं, और इसलिए मैं आप लोग को यहाँ पर सजेस्ट करना चाहता हूं, कि जब भी आप exam देने जा रहे हैं, यानि कि जब आप 27 October 2024 को जब exam देने आप जा रहे हैं, तो ध्यान रखे इससे पहले आपको अच्छी खासी practice जो है, वो in test के माध्यम से कर लेनी चाहिए, in test के माध्यम से आप अपने आपको परक सकते हैं, कहीं कोई topic छूटा तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई पुस्तक में से कोई चीच जो है, वो मुझसे रह गई हो, कहीं ऐसा तो नहीं जब भी आप test series को लगा रहे हैं, तो ध्यान रखें कि अपना mind जो है, वो एकदम आपको constant रखना पड़ेगा उससी test series पर, वो दो घंटे, अगर आप FLT अगर यहां पर solve कर रहे हैं, तो अपने आपको दो घंटे आप बिलकुल isolate कर लिजे, जहां पर आप ना किसी से बात क पास में phone है, ना कोई आपको disrupt करने वाला है, ना कोई बुलाने वाला है, क्योंकि मैं यह चाहता हूँ कि जब आप exam देने जा रहे हैं, उससे पहले आप 10-15 exam जो है, उनका अनवव, उनका experience पहले ही अपने पास सयार कर ले, ताकि वो time जो आप वहां पर utilize करना चाहते हैं, यहां पर इन FLT में solve हो जानी चाहिए, आप में से बहुत सारे अब्रती यह सोचते होंगे, कि यहां पर जितनी भी educators हैं, जितनी भी faculty members हैं, यह बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, मान लिया कि चलो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, सब को समझ में आता है, लेकिन फिर इन faculties का यह इन mentors का selection क्यों नहीं हुआ, और वो selection ना होने का कारण जो है, देखें कई बार हम लोग देखते हैं कि selection प्रिलिम्स क्वालिफाइ करते हैं, मेंस क्वालिफाइ करते हैं, लेकिन अंतिम सूची में नाम जो है वो नहीं आपाता है, उसका reason क्या है, उसका reason है, वहां पर चोटी चोटी गलतियां, अगर मैं अपनी selection की यहां पर बात करूं, या अंतिम सूची की अगर मैं आपसे बात करूं, तो उसमें सबसे important role जो था, वो यहां पर इस test series का था, मेरे जमाने में इतनी सारी चीज़े नहीं थी कि कोई बता पाए, या मुझे कोई online यह समझा पा कि जब भी आप किसी exam को crack कर रहें, तो वहां पर test series बहुत important हो जाती है, और इसलिए आज मैं आपको यहां पर सलह देना चाहता हूं कि जो भी अभ्यरती इस बार का UPPCS का exam दे रहे हैं, वो सारे के सारे अभ्यरती जो हैं, वो test series को जरूर लगाए, अपने आपको daily दो के लिए isolate कर लें, daily practice करें, कम से कम hundred questions जो है, वो आपको daily practice करने ही है, लगबग लगबग आपके पास जब आप exam देने जा रहे हैं, तो आपके पास 5000 questions का data जो है, वो आपके पास में होना चाहिए, और यह जो FLT है, यह full length test जो है, या subjective test जो है, यह आपकी तयारी को जो आपने सीखा है, जो आपने पड़ा है, जो आपने समझा है, वो सारी की सारी चीजें आप apply कर सकते हैं, मेरी शुब कामना है आपके साथ में है, ऐसी कोशिश करूँगा, ऐसा प्रयास करूँगा, कि समय समय पर आपके लिए ऐसे ही session में लाता रहूं, तो अभी भी कु एक नई दिशा देने के लिए आज ही आप test series में अपने आपको enroll करें, thank you so much